नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको सोयाबीन प्लांट डिलीवरी भाव में गिरावट से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। अप्रैल के 12 से 18 के दौरान विदेशों से सोया तेल के आयात में वृद्धि होने और सोया डीओसी की घरेलू और निर्यात मांग की कमजोरी के कारण मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में सोयाबीन के प्लांट डिलीवरी मूल्य में 100 से 200 रुपए प्रति क्विंटल की कमी देखी गई। मध्य प्रदेश में सोयाबीन का मूल्य चार हजार सात सौ बटा चार हजार आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल हो गया। महाराष्ट्र में चार हजार छह सौ पचास बटा चार हजार सात सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल और राजस्थान के कोटा में पचहत्तर रुपये घटकर चार हजार सात सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया। अर्जेंटीना में नई फसल की जोरदार कटाई तैयारी होने और ब्राजील में कटाई का अंतिम चरण पहुंचने के कारण सोयाबीन के दामों में दबाव आ रहा है। सोया रिफाइंड तेल की कीमतों में भी स्थिरता या कुछ नमी आई है। देवास में पाँच से सात रुपये और मंदसौर में तीन रुपये की नमी रही है, लेकिन वहां एक प्लांट में कीमत तेरह रुपये बढ़कर नौ सौ अट्ठावन रुपये प्रति दस किलो हो गई है। महाराष्ट्र में भी आमतौर पर पाँच से दस रुपये की नमी रही है, लेकिन कुछ प्लांटों में कीमत दस से ग्यारह रुपये तक तेज हो गई है। कोटा में दस रुपये की नमी के बाद कीमत नौ सौ नब्बे रुपये प्रति दस किलो हो गई है और हल्दिया में बीस रुपये की नमी के बाद तिरानवे रुपये प्रति दस किलो हो गई है। कुछ अन्य प्लांटों में भी सोया रिफाइंड तेल में नमी देखी गई है। आवक के समीक्षाधीन सप्ताह के दौरान राष्ट्रीय स्तर पर सोयाबीन की आवक 12 अप्रैल को दो दशमलव आठ शून्य लाख बोरी, तेरह अप्रैल को एक दशमलव तीन पाँच लाख बोरी, सोलह अप्रैल को एक दशमलव सात शून्य लाख बोरी और 18 अप्रैल को दो दशमलव एक शून्य लाख बोरी दर्ज की गई। हर बोरी एक सौ किलो होती है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और NewsMarkets24 देखते रहे।